अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तबस्सुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज यहाँ पर मैं लेकर आई हूँ लंबे काले और घने बाल करने की बहुत ही आसान रेमेडी, बहुत ही वर्केड है। अगर आपको भी लंबे काले और घने बाल पसंद हैं तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, वरना आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में नहीं आएगा कि इस रेमेडी को कैसे बनाना है और कैसे इसे यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले लेनी होगी चाय की पत्ती, जिसका प्रयोग हम चाय बनाने में करते हैं। शायद आपको पता नहीं है फ्रेंड्स कि जो चाय की पत्ती होती है वो एक बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट भी है और इस चाय की पत्ती का प्रयोग हम अपने स्किन में करते हैं। यदि आप अपने त्वचा पर, अपने चेहरे पर चाय की पत्ती का पानी का पानी को लगाते हैं या फिर अपने चेहरे पर चाय की पत्ती का स्क्रब बनाकर लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है आपको, क्योंकि चाय की पत्ती में कैफीन जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होती है और हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा चमकीली व सुंदर बनाती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक बड़े कप पानी ले लेना है, किसी भी पैन वगैरह में या फिर किसी भी बर्तन में ले लीजिएगा इस तरह से। और इसमें हमें डालनी है एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर चाय की पत्ती। अगर आप इस तरह से पकाना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पर हल्का गुनगुना पानी ले लीजिएगा और एक से डेढ़ चम्मच चाय की पत्ती को अच्छी तरह से कूट लीजिएगा या फिर उसे पीस लीजिएगा, पाउडर बनाकर इसमें आप मिक्स कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसे पकाकर इसका पानी तैयार करने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच यहाँ पर चाय की पत्ती को मैंने डाल दिया है। अब इसे हमें गैस की फ्लेम पर रखना है और इसको अच्छी तरह से पका लेना है। फ्रेंड्स, चाय की पत्ती में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसके कारण चाय पत्ती हमारे बालों को अच्छी तरह से नरिश करती है और इसे लड़के और लड़कियां दोनों लगा सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि आजकल उम्र से पहले ही बच्चों के बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं, जिससे उनका लुक पूरी तरह से बेकार हो जाता है। तो इस तरीके से आप इस रेमडीज़ को बनाकर इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो इस तरीके से आप बनाकर इसे कुछ हफ्तों तक आप इसे लगाइए, आपको खुद ब खुद इसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से यहाँ पर हमें कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से पका लेना है। इस चाय पत्ती के पानी को हमें इतना पकाना है कि एक कप यहाँ पर हमने पानी लिया था, वो पौना कप पानी हो जाना चाहिए और पाँच से सात मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर इसी तरह से हमें पका लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब तक मैं चाय की पत्ती को पका रही हूँ इस तरीके से, तब तक आप जल्दी से कमेंट करके ये भी बता दें कि हमारी वीडियोस को कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ताकि हमें भी पता चल सके कि हमारी वीडियोस कहाँ कहाँ तक पहुँच रही हैं। तो ये देखें फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है पाँच से सात मिनट पकाने के बाद। अब यहाँ पर हमें एक दूसरा बर्तन लेना है और इसमें हमें एक छन्नी की मदद से इसे छान लेना है।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर एक छन्नी ले ली है और इस तरीके से हम इसे छान लेंगे और जो चाय पत्ती है उसे हटा देंगे और इसका पानी यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे छान लिया है। छानने के बाद अब यहाँ पर चाय की पत्ती का पानी जो है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। बहुत ही बेहतरीन और पावरफुल ये पानी बनकर तैयार हुआ है चाय की पत्ती का। चाय की पत्ती का पानी जो है हमारे बालों को नरिशमेंट देता है और बालों को चमकदार, घना और काले बनाने में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे ज़्यादा तो जो उम, उम्र से पहले जिन बच्चों का बाल सफ़ेद हो जाते हैं उन्हें ये काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो ये देखिए नेक्स्ट चीज़ मैंने यहाँ पर ली है शैम्पू। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर थोड़े से ही शैम्पू का इस्तेमाल करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पाउच लिया है, यहाँ पर मैंने क्लिनिक प्लस शैम्पू लिया है। आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हो ना उसका इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमें अच्छी तरह से बिल्कुल इसे मिक्स कर लेना है। और ये जो पानी तैयार हो रहा है, ये रेमेडी तैयार हो रही है, इसे हमें हफ्ते में कम से कम दो बार तो अपने बालों में इस तरह से लगाकर इसे वॉश करना ही करना है, क्योंकि हफ्ते में हम इसे दो से तीन बार अपने बालों को वॉश करते हैं अच्छी तरह से शैम्पू से। तो आप शैम्पू की जगह इस रेमेडी का इस्तेमाल करें। तो ये देखिए यहाँ पर इसे अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बेहतरीन है फ्रेंड्स, यकीन माने जब आप ट्राई करेंगे तो खुद ब खुद आप हैरान हो जाएंगे कि कितनी बेहतरीन ये रेमेडी बनकर तैयार हुई है और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ये देखें इस तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। इसे बच्चों को, बड़ों को या फिर लेडीज़ हो या जेंट्स हो, कोई भी लगा सकते हैं, कोई भी इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, क्योंकि इसे तो हमने घर के सामानों से तैयार किया है और ये हमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ नींबू। तो यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा नींबू की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आधे नींबू का ही यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे। इसके सीड्स को निकाल देंगे और इसे हमें अच्छी तरह से इसी में निचोड़ लेना है। जैसा कि आप सभी को पता है कि नींबू जो हमारे बालों में डैंड्रफ वगैरह होते हैं उनको ये निकालने में बहुत ही ज़्यादा, ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर नींबू को भी डाल दिया है। अब इसे हमें अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर लेना है। अब ये पूरी तरह से ये रेमेडी बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें हमें कुछ भी नहीं ऐड करना है, सिर्फ इसमें हमने चाय की पत्ती, शैम्पू और नींबू का इस्तेमाल किया है, जो कि हमारे किचन से ही सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप इसे ज़रूर इस तरीके से बनाकर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी आपका खर्च नहीं होने वाला है। तो ये देखें इस तरीके से बनाकर इसे आप अपने बालों के बालों में अच्छी तरह से लगाइएगा। कम से कम हफ्ते में इसे दो बार, दो से तीन बार आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसे लगाने के बाद कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए मसाज करते हुए आपको इसे लगाना है और पाँच से सात मिनट बाद आप अपने बालों को नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हैं।
वैसे तो आपको शैम्पू लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शैम्पू तो हमने इसमें ऑलरेडी डाला हुआ है। सिर्फ आपको नॉर्मल पानी से पाँच से सात मिनट बाद वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आज की रेमेडी आप सबको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अल्लाह हाफिज़।